नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका APN पर। आप देख रहे हैं India Legal और मैं हूँ राजश्री। चुनावी माहौल में चुनाव से जुड़ी तमाम शिकायतें मिल रही हैं और चुनाव आयोग भी कार्रवाई कर रहा है, ऐसा दिख तो रहा है, लेकिन अभी तक ऐसे मामले बहुत ही कम हैं जब चुनाव आयोग की ओर से किसी भी नेता या व्यक्ति के खिलाफ कड़ी कार्रवाई हुई हो। तो क्या चुनाव आयोग के पास अधिकार कम है या वह इन्हें पूरी तरह से इस्तेमाल ही नहीं कर पा रहा है? तो आज India Legal में चर्चा हम इसी मुद्दे पर करेंगे। तो मिशन 2017 के लिए तमाम दल लगे हुए हैं। पाँच राज्यों में चुनाव का माहौल है और नेताओं की धूम धड़ाके वाली रैलियाँ और भाषणबाजी भी जारी हैं। नेता तरह तरह के वायदे कर रहे हैं और वोटरों को लुभाने की कोशिश में भी लगे हैं, लेकिन इस मुहिम में नेता तमाम ऐसी हरकतें भी कर रहे हैं जो चुनाव आचार संहिता का सीधे तौर पर उल्लंघन कहा जा सकता है। चुनाव आयोग तमाम मामले भी दर्ज कर रहा है, लेकिन क्या इन मामलों के दर्ज होने पर नेताओं या उनके समर्थकों पर कोई असर पड़ता है, कोई फर्क पड़ता है? क्या चुनाव आयोग का कोई डर अब रह गया है? और ऐसा नहीं कि ऐसा पहली बार हो रहा है, पहले भी तमाम ऐसे मौके आए हैं जब नेताओं ने अपनी सीमाएँ लांघी हैं और चुनाव आयोग तक उनकी शिकायत पहुँची है, लेकिन परिणाम शून्य रहा। उनका ऐसे में क्या समझा जाए कि चुनाव आयोग का डर नेताओं के अंदर से खत्म हो रहा है? क्या चुनाव आयोग का असर अब खत्म हो रहा है? देखिए इस खास रिपोर्ट में, और आज इसी बात पर हम बहस भी करेंगे।
मुख्य चुनाव आयुक्त नसीम जैदी के इस ऐलान के साथ ही पाँच राज्यों में चुनाव का बिगुल बज गया और आदर्श चुनाव आचार संहिता लागू हो गई और इसके साथ ही आचार संहिता के उल्लंघन की शिकायतें भी आने लगी। मामला यही नहीं रुका, कुछ जगहों पर नेताओं के खिलाफ मामले भी दर्ज हुए। मुजफ्फरनगर दंगों के आरोपी बीजेपी विधायक संगीत सोम के खिलाफ मेरठ में चुनाव आचार संहिता तोड़ने और नफरत फैलाने के इल्जाम में 19 फरवरी को मुकदमा दर्ज हुआ। वो सरधना सीट से बीजेपी उम्मीदवार हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को चुनाव आयोग ने गोवा रैली में बीजेपी और कांग्रेस से पैसे लेकर वोट उनकी पार्टी को देने वाले बयान पर कड़ी फटकार लगाई। चुनाव आयोग ने दोबारा इस तरह के बयान नहीं देने का निर्देश दिया। इस पर भी अरविंद केजरीवाल नहीं रुके तो चुनाव आयोग ने कार्रवाई की चेतावनी दी।
यही नहीं, चुनाव आयोग ने रक्षा मंत्री मनोहर पर्रिकर को रिश्वत के बारे में उनके बयान के लिए फटकार लगाई। आयोग ने उनसे भविष्य में अधिक सतर्क रहने को कहा। चुनाव आयोग के मुताबिक उत्तर प्रदेश में आदर्श आचार संहिता को सुनिश्चित कराने के तहत कार्रवाई में अब तक 107.5 करोड़ रुपए जब्त किए गए हैं। सरकारी और निजी संपत्ति को विरूपित करने के 814 मामले में एफआईआर दर्ज करवाई गई है, जबकि वाहनों पर अवैध रूप से लाल, नीली बत्ती, झंडे और लाउड स्पीकर लगाने के विरुद्ध चलाए गए अभियान में 1617 लोगों के विरुद्ध एफआईआर दर्ज कराई गई है। साथ ही बिना अनुमति के भाषण, रैली, पार्टी कार्यालय खोलने और वोटरों को ललचाने के 611 मामलों में 436 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराई गई है। ये आंकड़े सुनने में काफी प्रभावी लगते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि इनमें से ज्यादातर मामले या तो खारिज हो जाते हैं या सालों लटके रहते हैं। सांसदीय विधायकी खारिज होने के मामले बहुत कम हैं और वो भी कोर्ट के फैसले पर हुए हैं। पटना हाईकोर्ट ने 2016 में सासाराम से बीजेपी सांसद छेदी पासवान का चुनाव अमान्य घोषित कर दिया, क्योंकि उन्होंने अपने आपराधिक इतिहास की सही सही जानकारी नहीं दी थी। हालाँकि सुप्रीम कोर्ट ने पटना हाईकोर्ट के फैसले पर रोक लगा रखी है। इलाहाबाद हाईकोर्ट से प्रतापगढ़ के पट्टी से सपा विधायक राम सिंह का निर्वाचन 2016 में रद्द हुआ। वो 2012 में चुने गए थे। उन पर मतगणना में धांधली का आरोप था। सुप्रीम कोर्ट ने मणिपुर में 2012 में मोइरंग विधानसभा क्षेत्र से विधायक पृथ्वीराज का निर्वाचन इस आधार पर रद्द कर दिया कि शिक्षा के बारे में झूठा हलफनामा दिया गया था। मध्य प्रदेश हाईकोर्ट की जबलपुर बेंच ने देवसर से बीजेपी विधायक राजेंद्र प्रसाद मेसराम का निर्वाचन 2015 में निरस्त किया था। वो 2013 में विधायक बने थे। उधर सुप्रीम कोर्ट ने नेताओं और नौकरशाहों के खिलाफ चल रहे आपराधिक मामलों की सुनवाई के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने और सजायाफ्ता व्यक्ति के आजीवन चुनाव न लड़ने, पार्टी न बनाने देने के संबंधित जनहित याचिका पर केंद्र और चुनाव आयोग से दो हफ्ते में जवाब मांगा है। इस याचिका में चुनाव लड़ने के लिए न्यूनतम शैक्षिक योग्यता और अधिकतम आयु सीमा निर्धारित किए जाने की भी मांग की गई है। चुनाव आयोग ने भी चुनाव सुधार के लिए कई सुझाव भेजे हैं। राजनीति में अपराधीकरण रोकने के लिए आयोग ने सुझाव दिया है कि अगर किसी उम्मीदवार के खिलाफ पाँच साल से ज्यादा की सजा वाले मामले में अगर अदालत में आरोप तय हो जाते हैं तो उसके चुनाव लड़ने पर रोक लगनी चाहिए। अभी तीन साल से ज्यादा की सजा होने पर ही चुनाव पर रोक का प्रावधान है। आयोग का यह भी सुझाव है कि एक उम्मीदवार को एक ही सीट से चुनाव लड़ने की मंजूरी होनी चाहिए। Bureau report, APN.
तो चुनाव आयोग के जो अधिकार हैं, क्या वो अधिकार कम है या चुनाव आयोग अपना असर खत्म करता जा रहा है, उसका असर अब खत्म हो रहा है? इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ तमाम विशेषज्ञ मौजूद हैं। हिमाचल प्रदेश हाई कोर्ट के पूर्व कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश जस्टिस आर बी मिश्रा जी हमारे साथ मौजूद हैं। मध्य प्रदेश के पूर्व एडवोकेट जनरल अनूप जॉर्ज चौधरी भी हमारे साथ इस पैनल पे जुड़े हुए हैं और पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त एम एस गिल भी हमारे साथ हैं। सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट पी एच पारिक हमारे साथ हैं और विकास सिंह हमारे साथ हैं। साथ ही लॉ कमीशन उत्तर प्रदेश के चेयरमैन जस्टिस रविंद्र यादव हमारे साथ हैं और इस मुद्दे पर supreme court, Delhi high court, Bombay high court, Allahabad high court और इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच के वरिष्ठ वकीलों की राय भी हम इस पर जानेंगे और हम उन अधिकारियों की राय भी जानेंगे जिनके ऊपर ऐसे मामलों में कार्रवाई की जिम्मेदारी होती है और साथ ही हमने उन नेताओं की भी राय जानी है जो ऐसी कार्रवाई के शिकार होते हैं या उन पर कार्रवाई नहीं होती है। तो चुनाव आयोग के असर को चारों तरफ से हमने तोलने मापने की कोशिश की है और साथ ही कि क्यों ऐसा होता है कि अदालत को चुनाव आयोग के कार्रवाई में भी कई बार इंटरवेंशन करना पड़ता है, कई बार उसमें हिस्सा लेना पड़ता है, कई बार उसमें इस तरह के आदेश देने पड़ते हैं जो कि चुनाव आयोग को करना चाहिए था। ये बहस मैं शुरू करना चाहूंगी जस्टिस आर बी मिश्रा आपसे। चुनाव आयोग की जब परिकल्पना की गई थी तो जाहिर सी बात है कि संविधान के साथ साथ जब आर्टिकल 324 के तहत चुनाव आयोग की भी परिकल्पना की गई, कई अधिकार दिए गए और ये माना गया था कि चुनाव को आदर्श बनाने में चुनाव आयोग सबसे ज्यादा कारगर होगा। आप इस जो परिकल्पना के पीछे की जो खास उद्देश्य थे उसको कैसे लेते हैं?
ये जो लोकतंत्र जो निर्मित होता है, ये इतनी बड़ी व्यवस्था है, इसको स्वतंत्र रूप से चलने के लिए, एक अच्छे रूप में इसको स्थापित होने के लिए, ये जब हमारे विधि विशेषज्ञों ने और कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के मेंबर्स ने परिकल्पना थी किया था, तो संविधान में इन्होंने आर्टिकल तीन तीन सौ चौबीस में लिया और एक मुख्य निर्वाचन अधिकारी मतलब चीफ इलेक्शन कमिश्नर किया, उसके साथ एसोसिएट और भी इलेक्शन कमीशन को दिया और उसको यहाँ तक स्टेटस दे दिया कि वो इतना इंडिपेंडेंट रहेगा अपने कार्य प्रणाली के बारे में, अपने उसमें जो कार्य निर्वहन के मामले में, और उसका क्या मुख्य काम होगा। देखिए, निगरानी, नियंत्रण और इसके बाद वो निर्देश, ये चीज सुपरिटेंडेंट, ये डायरेक्शन और वो उसका कंट्रोल, नियमावली जो आपके नामावली बनाने के से लेके वो पूरा इलेक्शन कराने, चाहे पार्लियामेंट का कराना हो, चाहे असेंबली का, चाहे प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, चाहे वाइस प्रेसिडेंट, उसको समग्र रूप से वो करेगा, अपने तमाम तरह के नियम बनाएगा, डायरेक्शन देगा स्टेट्स में और चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर स्टेट्स में नियुक्त करेगा। इस तरह से इंडिपेंडेंट करेगा जिससे कि हमारा जो लोकतंत्र है उसमें लोगों का विश्वास है और जागृत हो और स्थापित हो और इस तरह से लोगों का इन्वॉल्वमेंट हो।
कि वो ये समझ सकें कि हम स्वतंत्र रूप से अपने जो अभिमत को, अपने वोट को देंगे और निर्वाचित करेंगे।
जी।
शुरुआत ये हुआ था जो इंडिपेंडेंस के बाद लोग ऐसे अच्छे लोग, पवित्र लोग, अच्छे विचारक, विद्वान लोग और जो बहुत साफ सुथरे थे, जो धन का प्रलोभन नहीं था, वो लोग भी इलेक्शन में खड़े होते थे, जीत जाते थे।
जी।
लेकिन धीरे धीरे क्या हुआ कि बाहुबलियों का जो धन, धन से सशक्त थे या जो मैन पावर था जिनका, या जो क्रिमिनल एक्टिविटीज में इन्वॉल्व, उनका होने लगा।
जी। जी, बिल्कुल। जी।
मैं ये कहूँगा कि तमाम शिकायतें आई और देखिए तीनों जो हमारा है, विधायिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका, तीनों में इस तरह से देखिए पावर डिमार्केशन हुआ, इस तरह से सामंजस्य बना कि एक सबसे बड़ा एग्जाम्पल आपने देखा होगा कि इंदिरा गांधी का जब इलेक्शन चैलेंज हुआ इलाहाबाद हाई कोर्ट में, तो आप इंडिपेंडेंस देखिए आप जुडिशरी की, एक हाई कोर्ट ने राजनारायण के पिटीशन पर सुनवाई करके ऑनरेबल जस्टिस जगमोहन लाल सिन्हा ने इस तरह से फैसला दिया, देखिए पूरे हमारी कार्य व्यवस्था ही बदल गई।
जी। बिल्कुल।
में जो अनुभव हो रहा है उसमें ये देखा गया कि समय समय पर, हाँ ये जरूर है कि इलेक्शन कमीशन समीक्षा के परिधि में आ गया था, लेकिन आज जो रूपरेखा उभर कर आ रही है, लोगों में विश्वास जगा है कि आप बूथ कैप्चरिंग नहीं होता, लोग करा ले रहे हैं इलेक्शन, इस तरह से कंट्रोल कर रहा है, एक साथ लोग करा रहे हैं बहुत सारे राज्यों में, तो ये हमें अच्छे साइन नजर आ रहे हैं और हमें देखना होगा।
हम्म। जी। जी। बिल्कुल। जी। जी। लेकिन लेकिन जिस तरह से जस्टिस मिश्रा आप कह रहे हैं कि अच्छे साइन नज़र आ रहे हैं, अच्छे निर्देश दिख रहे हैं, लेकिन अनूप जॉर्ज जी, इस पूरी बहस में ये सबसे बड़ा सवाल है कि इलेक्शन कमीशन को जिस परिकल्पना के साथ हम लोगों ने शुरू किया, जो रूपरेखा उस संगठन की बनाई गई है, बहुत सारे उसके पास पावर हैं, लेकिन वो एग्जीक्यूशन तो आखिर नीचे आ जाता है जो कि जिला अधिकारियों के हाथ में है और सबसे पहला निर्वाचन अधिकारी एक तरह से जिले में वही है। तो ऐसे में क्या नहीं लगता है कि इलेक्शन कमीशन के पास जितनी पावर है वो कहीं ना कहीं डाइल्यूट हो जाता है?
जो चुनाव में लड़ते हैं उनकी सोच में परिवर्तन आ गया है, उनके उद्देश्य में परिवर्तन आ गया है।
जी।
तो इस सबको देखते हुए
हम्म।
मेरे अनुमान में यह है कि ये इलेक्शन लॉ जो है और भी इसमें काफ़ी संशोधनों की ज़रूरत है।
हम्म। बिल्कुल जी।
क्योंकि पहली चीज़ तो यह है, आप ये मान के चलिए कि जो राजनीतिक दल होते हैं इनको ये सूट करता है कि इलेक्शन कमीशन के पास अधिक पावर ना रहे
हम्म। हम्म। जी।
या कोई ऐसे प्रोविजन रहे जिसका वो फायदा उठा सकते हैं, क्योंकि उद्देश्य यह है कि साहब हमें चुनाव जीतना है।
हम्म। जी बिल्कुल।
तो अगर उस चुनाव पे बहुत ही अधिकृत रूप से नियंत्रण होगा तो फिर वो अपने उद्देश्य में कामयाब नहीं रहेंगे।
हम्म। जाहिर सी बात है जी।
अभी भी हम ये इलेक्शन कमीशन ये कह रहा है कि जैसे पार्टीज का डिस्क्वालिफिकेशन है वो हमारे पास पावर नहीं है।
हम्म हम्म।
कोड ऑफ कॉन्डक्ट का उन्होंने अनाउंस कर दिया, जिस सरकार ने जैसा समझा उसको समझ लिया, किसी ने शिकायत करी जैसा ये कोड ऑफ कॉन्डक्ट जो है आपका ये वायलेट हो रहा है,
जी। हम्म।
लेकिन उस, उसके कोई क्लियर जिसको परिभाषा नहीं है, स्पष्ट परिभाषा नहीं है।
नहीं नहीं not only clear violation of code of conduct is nowhere prescribed in the act कि उसका क्या उसमें उसमें उसका पनिशमेंट होगा।
जी बिल्कुल। और इस बार भी जी।
और पनिशमेंट भी इतना कम है एफआईआर साहब रजिस्टर हो जाती है।
हम्म।
अब केजरीवाल के साहब एफआईआर रजिस्टर हो गई और जो हमारे रक्षा मंत्री हैं उनको हिदायत दे दी गई।
हम्म। जी।
अब ये होता है कि एफआईआर लॉन्च होगी, ये अगले इलेक्शन तक वो एफआईआर में कुछ होना नहीं है, डिसीजन ही नहीं होना है।
जी। बिल्कुल, तो यहीं पर ये मेरा सवाल है अनूप जी कि आखिर चुनाव आयोग क्या असरहीन होता जा रहा है कि एफआईआर तो रजिस्टर्ड होगी, उसे पावर दिया गया है कि आप कोड ऑफ कंडक्ट आप लागू करवाइए। यहाँ पर जो मैं आपको कह रही थी कि डीएम के पास ये पावर होता है। अब एक मामले में डीएम, एक डीएम हो सकता है कि उस मामले को वो गलत समझे और उसमें एफआईआर दर्ज करवा दे, दूसरा डीएम उसके ऊपर कोई कार्रवाई नहीं करता। तो क्या ये माना जाए कि चुनाव आयोग के जो एग्जीक्यूटिव्स हैं, जिनके पास एग्जीक्यूशन करने का पावर है, वही सही नहीं है, वहां पर जरूरी है बदलाव करना?
एक तो पहली चीज ये होती है कि जो मातहत अधिकारी हैं चुनाव से संबंधित, सारे चुनाव के जो इलेक्शन कमीशन के अधीन आ जाते हैं लोग, तो इनके ऊपर कार्रवाई क्या होती है आप ये बताइए?
जी। हम्म हम्म। जी।
नहीं होती, बहुत कम होती है।
हम्म।
कहीं ट्रांसफर कर दिया, उसको ये कर दिया, मैंने तो बहुत कम देखा है, सस्पेंड कर दिया।
जी।
और सस्पेंशन तो सबसे बड़ा फ्रॉड जो है वो सस्पेंशन है, उससे कोई फर्क नहीं, घर बैठे तनख्वाह खाओ, कोई उसमें पनिशमेंट नहीं होता।
जी। जी, वो एक गिफ्ट हो जाता है एक तरह से। जी।
यानी कोर्टों ने होल्ड कर दिया कि साहब आप suspension is not a punishment, punishment ही नहीं है, तो उसके बाद कोई आगे कार्रवाई ही नहीं होती है।
जी बिल्कुल। बिल्कुल। जी।
अब ये सरकार के नौकर हैं तो ये कोई नौकर अपने मालिक के खिलाफ कितना कह सकता है? एक आधी बिरला आपको मिलता है इंडिपेंडेंट वाला।
जाहिर सी बात। जी।
तो ऐसी कुछ प्रक्रिया होना चाहिए कि ऐसा कोई प्रावधान होना चाहिए एक्ट में ही जिसमें कि इलेक्शन कमीशन कोई स्ट्रिक्ट एक्शन ले सके,
हम्म। जी, उन उन अधिकारियों के खिलाफ भी जो कि कोड ऑफ कंडक्ट को सही ढंग से लागू नहीं करा पा रहे।
जो कि हाँ नहीं कर रहे हैं।
जी।
और कोड ऑफ कॉन्डक्ट क्या है ये भी इलेबरेट होना चाहिए, कहीं नहीं है एक्ट में।
इसको जी बिल्कुल इस जी इसको भी परिभाषित करने की जरूरत है। इस वक्त हमारे साथ पूर्व चुनाव आयुक्त एम एस गिल जुड़ रहे हैं। गिल साहब, बहुत स्वागत है आपका इंडिया लीगल में। और मेरा पहला सवाल आपसे यही है कि गिल साहब, क्या चुनाव आयोग बिना दांत का शेर हो गया है, ये समझा जाए जिस तरह की चर्चा हमने की है?
You see, I won't really do uh, an analysis of the Election Commission of India.
Ji.
I have been there for almost eight years, a rare situation, from 93 October to June 2001.
hmm. Hmm.
And I have been the CEC for something less than six years.
hmm.
And since then, I never really try to critically examine or publicly say anything on the commission. But I would say in all honesty, uh, not because I am one of them, which I am, that I think people agree in this country, even today, that the commission, uh, for quite a long time now, mm. we started in the 90s uh, making reforms and being firm and trying to take control of the election system for which the Constitution has appointed a commission. And since then, I think the commission is doing broadly very well.
Ji justice Mishra जैसा कि गिल साहब ने कहा कि 1990 से जो रिफॉर्म का कार्य शुरू किया है चुनाव आयोग ने, काफ़ी कुछ कहा है और अनूप जी की भी बात सही है कि अब तब और अब में बहुत अंतर आ गया है। समयानुसार परिवर्तन बहुत ज़रूरी है चुनाव आयोग के लिए और इस बार भी जब मुख्य चुनाव आयुक्त ने घोषणा की चुनावों की तो एक नया शब्द उन्होंने कहा कि सोशल मीडिया पर उनकी नज़र रहेगी। अब हम लोग ज़ाहिर सी बात है कि सोशल मीडिया के ज़माने में है, वेब एक तरह से क्रांति आ चुकी है, ऐसे में लगता नहीं कि अभी चुनाव आयोग काफ़ी पीछे चल रहा है।
पचास के दशक से साठ और सत्तर में निरंतर देखिए परिवर्तन हुआ है निर्वाचन में और हमारे जो लोकतंत्र जो व्यवस्था है चुन के जो आते हैं हमारे असेंबली और पार्लियामेंट के फंक्शनिंग में पहले देखिए संवाद होता था तर्क विश्लेषण होता था किसी विषय पर।
हम्म। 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 हम्म।
पार्लियामेंट की जब फंक्शनिंग होती थी उस समय संयोग से लोगों को वहाँ से देखने का मौका नहीं मिलता था। जब हमारे मीडिया और अब टेलीविज़न जब आ गया इसके माध्यम से मीडिया मैं कहूँगा जो आपके चैनल हैं ये बड़ी भारी भूमिका निभा रहे हैं। वाकई आवश्यकता है।
हम्म जी।
इंडियन पेनल कोड में सीधे दिया गया है एक सौ इकहत्तर ए से लेके A B C D F तक दिया गया है ई तक। उसमें अपराध हैं ब्राइबरी और ग्रेटिफिकेशन वाले इनके जिनमें देखिए अगर कोई मान लीजिए अगर केस चलता है तो उसमें निपटारा ही नहीं होता जल्दी।
बिल्कुल। हम्म।
या लोग आते नहीं एविडेंस नहीं आता नहीं आता तो उसको बहुत लाइटली लो लेते हैं।
हम्म।
उसमें एक बात संशोधन की बात जब आई कि जो इंडियन पेनल कोड या पेनल कोड का जब संशोधन किया तो बहुत ये देखा गया कि इसको तो निकाल देना चाहिए।
हम्म हम्म।
यहाँ से इंडियन पेनल कोड के ये प्रोविजंस को।
जी।
बल्कि आप आप इसमें जनप्रतिनिधित्व एक्ट 1950 में आप जोड़ दीजिए संशोधन के बाद।
हम्म हम्म।
देखिए एक सौ तिरपन ए है। जब आप समग्र रूप से ग्रुप्स में आप हेट्रेड पैदा करते हैं डिफरेंट ग्रुप्स में आप लैंग्वेज भाषा रेस और रेजिडेंस के बारे में उसका भी देखिए दो साल तीन साल तक सजा है।
बिल्कुल।
देखिए इसी में आपके जनप्रतिनिधि एक्ट में भी तमाम है। लेकिन सवाल है कि कोर्ट अलग कार्रवाई कोर्ट इतना ओवरलोडेड है हमारे हिंदुस्तान की कि इन सब विषयों पर जो होते हैं चुनाव से संबंधी अपराध को वो चूँकि निर्वाचन के बाद लोग कार्य करने लगते हैं तो उसका जो प्रभाव है लोग सोचते हैं थोड़ा डिसाइड होगा।
हम्म। वो खत्म हो जाता है।
ये ज़रूर है कि अभी इसमें बहुत सारे सुधार की आवश्यकता है जागरूक करने की ज़रूरत है और इलेक्शन कमीशन को एक अपना प्रचारक विंग बनाना चाहिए लीगल लिटरेसी विंग बनाना चाहिए जो लोगों को बताया कि आपके ये कानूनी अधिकार हैं।
जी। जी। पारिक साहब, आपसे ये जानना चाहेंगे कि चुनाव से जुड़ी याचिकाओं के जल्द निपटारे के लिए क्या कदम उठाया जाए? जैसा कि देखा गया है कि केसेज आ जाते हैं, चुनाव आयोग में शिकायत आ जाती है, लेकिन जैसी सरकार बनती है सारे ही जो सारी जो शिकायतें हैं जैसे ख़त्म सी हो जाती हैं या कुछ वापस ले लिया जाता है, जब तक फैसले आते भी हैं तब तक उनका कोई मायने नहीं रह जाता है। ऐसे में इन याचिकाओं का जल्द निपटारा कैसे हो?
देखिए, रेमेडियल मेजर तो मैं ऐसा चाहूँगा कि कोई आ, आ, कोई आ, ऐसा कोई हाई लेवल ट्राइब्यूनल हो जो हाई कोर्ट के जजेस से भी ऊपर का हो, इस तरह का कोई बना के दे और उसको वहाँ सफिशिएंट ट्राइब्यूनल्स की हर एक स्टेट में एक एक ब्रांच हो जाए और उनको पावर दिया जाए और उनके पास बहुत ही अच्छे इंसान को अंदर आप एसोसिएट करो और उनको बोलो कि हर एक इलेक्शन पिटीशन आप छः महीने के अंदर जरूर डिस्पोज कर दोगे और उसके खिलाफ सिर्फ अपील सुप्रीम कोर्ट को होनी चाहिए।
हम्म। हम्म हम्म। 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 जी। हम्म। जी। हमारे साथ सुप्रीम कोर्ट के सीनियर एडवोकेट विकास सिंह भी जुड़े हैं, जो ऐसे कई मामलों में वकील भी रह चुके हैं। विकास जी, बहुत शुक्रिया India Legal से जुड़ने के लिए। और मेरा सवाल आपसे भी वही है जो हमने पारिक साहब से पूछा है कि चुनाव से जुड़ी शिकायतों के जल्द निपटारे के लिए क्या किया जाना चाहिए। उनका कहना है कि एक अलग से अथॉरिटी बनाई जानी चाहिए और खासकर कोर्ट के अंदर ही। आप इसको कैसे लेंगे?
देखिए, इस पे तो दो तरह का इसमें सुझाव बहुत ज़रूरी है। एक तो सबसे पहला ये कि एक टाइम बाउंड इलेक्शन प्रोग्राम हो कि हाँ इस टाइम बाउंड में इलेक्शन पिटिशन को डिसाइड हो ही जाना है, नहीं डिसाइड होने का एक उसका एक कॉन्सिक्वेंस भी साथ साथ प्रोवाइडेड हो कानून में।
हम्म। हम्म। जी।
और दूसरी बात यह है कि जो भी इलेक्शन के जितने भी डिस्प्यूट्स आते हैं, हाईकोर्ट में एक स्पेशल बेंच होना चाहिए जो सिर्फ इलेक्शन डिस्प्यूट्स ही देखे।
हम्म।
बहुत कम हमने ऐसे केसेस देखे हैं जो इलेक्शन का disqualification effect during the currency of the tenure हुआ है।
hmm. हम्म।
ऐसे ऐसे मैंने इलेक्शन पिटिशन देखे हैं जो 10-10, 12-12 साल तक चलते रहते हैं।
हम्म। जी बिल्कुल। और
तो कई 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 ऐसे इफेक्ट्स हैं इलेक्शन पिटिशन के, जैसे करप्ट प्रैक्टिसेस का अगर यूटिलाइजेशन का अगर एलिगेशन है तो 12 साल बाद भी उसका इफेक्ट रहेगा, क्योंकि करप्ट प्रैक्टिस अगर आप पाए गए हैं तो फिर सर्टन नंबर ऑफ इयर्स के लिए आप डिस्क्वालीफाई, कैंडिडेट डिस्क्वालीफाई हो जाएगा।
हम्म। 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 जी।
तो इसलिए पिछले इलेक्शन भले उसका सेटिस्फाइड ना हो पाया हो, लेकिन आगे के लिए उसको एक उसकी सजा उसको मिले।
हम्म। आने वाले समय के लिए सही हो जाएगा। जी अनुप जी, आ, क्या आपको लगता है कि ये जो उपाय हैं वो वाकई हमारे आ, जो चुनाव की व्यवस्था है, चुनाव आयोग की व्यवस्था में इसको ज़्यादा कहूँगी, उसको ज़्यादा पारदर्शी बना पाएंगे? लेकिन एक और मेरा सवाल होगा इसी से जुड़ा हुआ कि आ, क्या कई बार ऐसा भी होता है कि चुनाव आयोग अपने अधिकार क्षेत्र से आगे बढ़ के कुछ ऐसी कार्रवाई कर देता है जिसकी वजह से बेवजह की भी याचिकाएं उसके सामने आ जाती
जी जी हाँ ज़रूर। इलेक्शन पिटीशन कैसे जल्दी जल्दी डिस्पोज ऑफ हो, तो ये तो पूरी हमारी राम कहानी सारे पूरे हिंदुस्तान की है, हर एक केस में कि डिसाइड ही नहीं होता है।
हैं? हम्म। यही है। जी बिल्कुल। जी। हम्म।
हाँ, आज तक हमने जितने दर, दर्जनों हमने इलेक्शन पिटीशन की है।
हम्म।
वो आदमी जिसके खिलाफ हम इलेक्शन पिटीशन करते हैं 99.9 चांस में वो अपना टर्म पूरा कर लेता है।
हम्म।
उसने तो अपना काम पूरा कर लिया।
हम्म।
अब भ्रष्टाचारी व्यक्ति जो है, भ्रष्टाचारी इन द सेंस के जिसके खिलाफ करप्ट प्रैक्टिसेस के प्रूव्ड है, वो आपने बाद में होल्ड किया तो पाँच साल तो वो करप्ट प्रैक्टिस प्रैक्टिस करने वाला रहता रहा।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम ये हुई है कि इन्होंने डिस्ट्रिक्ट कोर्ट से हटा के हाई कोर्ट जज को दे दिया है ट्रायल।
हम्म। जी।
वो सबसे बड़ी गलती है। इलेक्शन लॉ से संबंधित जितनी चीजें हैं हर एक डिस्ट्रिक्ट में वो एक डेजिग्नेटेड जज होना चाहिए और टाइम बाउंड तरीके से उम्मीद की जा सकती है कि वो क्यों नहीं।
हम्म। हम्म। जी।
इसलिए हाई कोर्ट को देके तो सबसे बड़ी गलती ये हुई वहां से ट्रांसफर करने में।
जी। जी।
यहाँ इतना लंबा समय लगता है, इतना लंबा कि मेरे ख्याल से दो टर्म भी निकल जाए तो आता ही नहीं है।
कि जब तक फैसले आते हैं तब तक कोई मतलब नहीं रह जाता।
जी हाँ।
जैसे आर मिश्रा, क्या वाकई इसको सबसे निचले स्तर पर शुरू करने की जरूरत है या फिर ऐसा अलग से चुनाव आयोग कोर्ट बनाया जाए और वहां से ये शुरू किया जाए?
देखिए, हमने फास्ट ट्रैक कोर्ट दिया था कि बहुत सारे जो क्रिमिनल केसेस की पेंडेंसी थी वो अधीनस्थ न्यायालय द्वारा डिसाइड होती हैं।
हम्म।
देखिए, इंडियन पेनल कोड यह होता है, वो आर्टिकल 235 के अंतर्गत संविधान में अधीनस्थ न्यायालय कंट्रोल होता है हाई कोर्ट का।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो हाई कोर्ट ही कोई डायरेक्शन दे सकता है या उनका निर्देशन कर सकता है या कोई भी ऐसा गाइडलाइन दे सकता है।
बिल्कुल। हम्म।
सुप्रीम कोर्ट केवल रिक्वेस्ट कर सकता है, सुप्रीम कोर्ट के अधीनस्थ हाई कोर्ट नहीं है।
जी।
डायरेक्ट जो सबऑर्डिनेट कोर्ट है उनके अधीनस्थ नहीं है।
बिल्कुल।
वो रिक्वेस्ट कर सकते हैं चीफ जस्टिस से कि आप ऐसी व्यवस्था करिए।
हम्म।
देखिए, कानून बनाने का काम तो पार्लियामेंट का है।
हम्म।
इस तरह की व्यवस्था वो न्यायपालिका से मिलकर कर सकते हैं कि हम फास्ट ट्रैक कोर्ट देंगे, सीबीआई के पैटर्न कोड कोर्ट देंगे।
गिल साहब, आप कैसे लेंगे इस पूरे मसले को? चुनाव से जुड़ी याचिकाओं पर कार्रवाई के दौरान चुनाव आयोग के सामने सबसे बड़ी दिक्कत आती क्या है, ये समझना भी हमारे लिए जरूरी है। आप जब इतने दिनों तक चुनाव आयुक्त रहे, ऐसे में आपको क्या लगा कि चुनाव आयोग के सामने सबसे बड़ी दिक्कत क्या आती है?
You see, during an election, complaints will come.
Hmm hmm.
Now, I find since I left that an FIR is lodged.
हम्म हम्म।
कि FIR कर देते हैं. I don't think it satisfies those who are complaining about the election. Because I have been a district magistrate of three, four districts, and an FIR you lodge it, वो पड़ी रहती है, इलेक्शन खत्म हो गई, उसके बाद रिजल्ट भी निकल आए, सरकार भी बन गई, कई साल निकल गए, तो then everybody forgets about the FIR.
Ji.
So it has no deterrent effect. Do you get me? Whereas the people who complain to the CEC, and I certainly had a belief, my, my belief, that I have to be open to people in India during election to whatever the complaint they want to give me.
hmm. Hmm.
I kept my telephone open even at night, and sometimes in some election, major leaders of this or that party rang me up at even one o'clock.
Ji.
My wife was annoyed, but I took the call.
hmm. जी बिल्कुल।
And if there is a serious complaint, Then I must tackle it immediately.
ji. बिल्कुल। जी।
Once I cancelled the whole parliamentary election of Patna, parliamentary seat, पूरी सीट ही कैंसिल कर दी थी।
ji. जी। हम्म।
If you just put an FIR and leave it there, this is avoiding the situation.
वहाँ से बात बनती नहीं है।
And I am not sure it gives any satisfaction.
जी बिल्कुल। महज जी बिल्कुल, महज इतना कर देने से बात नहीं बनेगी। और हमारे साथ कुछ और भी अधिकारी जुड़े हुए हैं और उनकी राय हमने जानी कि आखिर उनको कहाँ पर समस्या होती है चुनाव आयोग की शिकायतों को लेकर जब लोग उन तक आते हैं, खासकर वो सभी जिलाधिकारी रह चुके हैं और उन सभी ने बहुत नज़दीकी से इन सब समस्याओं को देखा है, उनसे भी हमने उनकी राय जानी है।
किसी भी आपराधिक वाद में कोई व्यक्ति जो जेल में निरुद्ध है उसे चुनाव लड़ने से वंचित किया जाना चाहिए, क्योंकि चुनाव लड़ना किसी का फंडामेंटल राइट नहीं है, ये स्टैट्यूटरी राइट है। और चुनाव सुधार के संबंध में मेरा ये कहना है कि जो कोई भी प्रत्याशी केवल एक जगह से चुनाव लड़े, और दूसरा ये कि जो भी दल बदल करता है वो जब तक उस दल में दो साल की सदस्यता न पूर्ण कर ले तब तक उस दल से उसको टिकट न दिया जाए। और तीसरा कि कम से कम प्रत्याशी की कोई भी न्यूनतम शैक्षिक योग्यता अवश्य निर्धारित की जाए।
देखिए, लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम के अंतर्गत जिला अधिकारी को व्यापक अधिकार दिए गए हैं और आईपीसी की धारा एक सौ तिरपन और दो सौ बानवे में ये अधिकार दिया गया है कि कोई भी चुनाव के दौरान अगर कोई दंगा फसाद करता है, कोई ऐसे बयान देता है जो बयान आपत्तिजनक है, जिससे दो संप्रदायों के बीच में कोई झगड़ा फसाद हो सकता है, रॉयटिंग हो सकती है, उसमें एफआईआर दर्ज करा सकते हैं। एफआईआर दर्ज कराने का मतलब हुआ कि वो कॉग्निजेबल ऑफेंस है और तीन साल की सजा का प्रोविजन है।
जब भी पॉलिटिकल पार्टी फॉर्म होता है तो उनको इलेक्शन कमीशन को तीन शपथ पत्र देना पड़ता है, तीन एफिडेविट देना पड़ता है। एक तो कि धर्म के आधार पर राजनीति नहीं करेंगे, दूसरा जाति के आधार पर राजनीति नहीं करेंगे, और तीसरा जो है वायलेंस नहीं करेंगे, अहिंसा नहीं करेंगे। तो ये तीन के आधार पर कर रहे हैं। इसको इसको रहते हुए भी अगर कोई पार्टी के व्यक्ति उल्टा सीधा बयान दे रहे हैं, सांप्रदायिक भाषण दे रहे हैं या जाति के आधार पर भाषण दे रहे हैं, तो इलेक्शन कमीशन को तुरंत जो है उनके विरुद्ध कार्रवाई कर, शुरू कर देना। और इसमें यह होना चाहिए इलेक्शन कमीशन को तत्काल जो है एफआईआर दर्ज करना चाहिए उनके खिलाफ, और पार्टी को लिखना चाहिए कि ऐसे व्यक्ति को चूंकि आपने शपथ पत्र दिया, ऐसे व्यक्ति को आप निकाल के बाहर करिए, नहीं तो पार्टी के विरुद्ध कार्रवाई करने के लिए भी इलेक्शन कमीशन को विवश होना पड़ेगा।
और इन सब पूरे मसले पर चुनाव आयोग की कार्रवाई और सुधार के लिए हम राय जानते हैं। यूपी लॉ कमीशन के चेयरमैन रविंद्र सिंह यादव हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जस्टिस रविंद्र सिंह यादव हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जस्टिस रविंद्र सिंह यादव, बहुत बहुत शुक्रिया आपका इंडिया लीगल में हमारे साथ जुड़ने के लिए। और सबसे पहली आपकी प्रतिक्रिया हम इसी पर लेना चाहेंगे कि आप कैसे देखते हैं कि किस तरह से चुनाव आयोग में सुधार की जरूरत है ताकि उसको ज्यादा से ज्यादा इफेक्टिव बनाया जा सके।
मेरा स्पष्ट मत है कि किसी भी संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति को चुनाव प्रचार में रोकने पर प्रतिबंध होना चाहिए।
हम्म। हम्म।
चुनाव की जो रैलियाँ हैं वो उन्हीं लोगों को परमिट करना चाहिए जो संगठन के पदाधिकारी हैं।
जी। हम्म।
यदि संगठन में का पदाधिकारी किसी संवैधानिक पद पर बैठा है तो पहले उसको अपने उस संवैधानिक पद से या तो त्यागपत्र दे दे और अगर त्यागपत्र नहीं देता है तो ऐसे व्यक्ति को चुनाव प्रचार में आने पर प्रतिबंध लगना चाहिए।
जी। हम्म। हम्म। से रोक दिया जाए। जी। जी।
दूसरा मेरा सुझाव यह है कि रोड शो रोकना चाहिए, क्योंकि इससे जनता को परेशानी होती है।
हम्म। हम्म।
इसलिए मेरा स्पष्ट मत है कि किसी संवैधानिक पद पर बैठे हुए व्यक्ति को चुनाव प्रचार।
जी जी। जी, इस तरह से नहीं करना चाहिए। लेकिन अनूप जी, यहाँ पर सवाल ये उठता है कि सुधार की बात तो तब हो जैसे जो पहले अभी तक जो कुछ हुआ है उस पर भी विचार करना जरूरी है कि जो अभी तक ये एक चलन सा रहा है कि खूब सारी शिकायतें हो गई और उसके बाद जैसी सरकार बनी पूरी शिकायतें या तो वापस ले ली गई या एक ही दिन में डिस्पोज ऑफ कर दिया गया।
ये जो इलेक्शन लॉ है ये बेसिकली कैंडिडेट सेंट्रिक है।
हम्म।
कैंडिडेट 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 पार्टी के लोगों के लिए इसमें कोई प्रावधान ऐसा नहीं है।
हम्म।
पार्टी का कोई डिस्क्वालिफिकेशन नहीं हो सकता, कैंडिडेट का हो सकता है।
जी।
क्यों? अभी सुप्रीम कोर्ट का जो जजमेंट हुआ जिसमें हमने बहस की थी सेवन जजेस का, उसमें कहा है religion has religion, caste, ground of religion, caste, race, language, इसको इलेक्शन से बिल्कुल अलग रखना चाहिए।
जी। hmm. हम्म। जी।
अब इलेक्शन पार्टी तो जो चाहे मन बोल दीजिए, यानी पार्टी की तरफ से जो कैंडिडेट नहीं है, जो इलेक्शन नहीं लड़ रहे हैं, वो भी तो ये जो वातावरण को खराब करते हैं, दूषित करते हैं,
हम्म। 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 बिल्कुल बिल्कुल जी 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 जी।
पोलराइजेशन करते हैं, कोई एक की तरफ करता है, कोई दूसरे की तरफ करता है।
जी। जी बिल्कुल, एक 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 राज्य का नेता दूसरी जगह जाके कैसा करता नहीं जी।
तो पार्टियों पे कोई एक्शन का प्रावधान नहीं है।
हम्म।
पार्टियों को भी ये होना चाहिए कि अगर ये पार्टी ये प्रोपगेट कर रही है धर्म के ऊपर, कास्ट के ऊपर, कोई भी पार्टी, तो उसको भी डिस्क्वालिफिकेशन का होना चाहिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
और अगर इलेक्शन कमीशन नहीं, पूरे दल को, कैंडिडेट को
पूरे दल को, पूरे जी। लेकिन आपको ऐसा नहीं लगता है कि एक व्यक्ति की गलती की सजा पूरे समूह को क्यों दी जाए? फिर ये ये नेचुरल जस्टिस कहाँ हुआ?
नहीं, नहीं साहब, देखिए, एक व्यक्ति की सजा क्या है? पार्टी का मैनिफेस्टो होता है, पार्टी के ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, वो ऑब्जेक्टिव्स इलेक्शन स्पीचेस पे जो पार्टी के पदाधिकारी हैं वो देते हैं, तो उन पे क्या अंकुश है?
हम्म। हम्म। जी। हम्म। लेकिन लेकिन इस चीज को कैसे स्टैब्लिश करेंगे, इस चीज की स्थापना कैसे करेंगे कि ये एक कैंडिडेट की गलती नहीं है, एक दल की गलती है?
देखिए, नहीं, आप तो शहदेव की बात करें, मैं ये नहीं दोनों के पार्टी और कैंडिडेट को अलग कर दीजिए।
जी बिल्कुल। हम्म।
तो हम ये नहीं कह रहे हैं कि कैसे करेंगे कि वो जो कैंडिडेट ने किया वो पार्टी ने माना कि नहीं, वो छोड़ दीजिए।
जी जी। हाँ।
पर इलेक्शन के माहौल में अगर एक पर्टिकुलर कैंडिडेट या कॉन्स्टिट्यूएंसी को छोड़ करके कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ऐसी कोई कार्रवाई करती है जिससे कि इलेक्शन का वातावरण दूषित होता है और हम जो स्वच्छ चुनाव चाहते हैं उसमें उसके ऊपर आघात होता है, उसमें बाधा आती है।
हम्म। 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 जी। जी बिल्कुल जी
तो उसकी कार्रवाई के लिए भी तो कोई लॉ होना चाहिए ना।
बिल्कुल
पार्टी देख रही है कि हमारा कैंडिडेट क्या कर रहा है, कुछ नहीं करती, चुप है, तो उसका मतलब वो तो अबेटमेंट हो गया ना, हाँ, उसकी तो शह हो गई।
जी, लेकिन चुप है। जी बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल बिल्कुल और बिल्कुल, और इस पूरी बहस को हम आगे जारी रखेंगे और ये भी देखेंगे कि क्या चुनाव आयोग वाकई अपनी भूमिका कारगर तरीके से निभा रहा है या फिर क्या चुनाव आयोग को अब खत्म ही कर देना चाहिए और कुछ अलग व्यवस्था ऐसी बनानी चाहिए जिससे चुनाव को स्वतंत्र और निष्पक्ष किया जा सके। में आज हम चुनाव आयोग की भूमिका, उसके असर और उसके भविष्य पर बात कर रहे हैं। पारिक साहब, सीधे आपके पास आना चाहूंगी, क्या आपको लगता है इतनी हमने बहस की, वाकई आपको अभी तक ये लगता है कि चुनाव आयोग अपनी जो भूमिका है वो कारगर तरीके से निभा पा रहा है?
नहीं, मैं कहूँगा I have a mixed feeling. Election commission ने कई चीज़ें अच्छी की है और जब पहले बिगिनिंग में तो इलेक्शन कमीशन को मालूम नहीं था कि उनको बहुत सारे पावर है, लेकिन उसके बाद कई इलेक्शन कमीशन में चेयरमैन आए और उन्होंने कई पावर रख दिया कि जो इलेक्शन के टाइम किसको अपॉइंट करना, किसको ट्रांसफ़र करना, वो चीफ मिनिस्टर नहीं करेंगे, प्राइम मिनिस्टर नहीं करेंगे, हम लोग करेंगे। तो कई चीज़ें उन्होंने अपने गुड पर्पज़ के लिए पॉलिटिशियन से ले लिए, लेकिन ये जो डिले है वो बहुत ही बुरा काम है। और इलेक्शन कमीशन के पास दूसरे भी कोई भी मैटर्स जाते हैं उसमें भी बहुत ही डिले चलते हैं। फॉर इंस्टेंस अभी जो आप आदमी के एमएलएस के खिलाफ केस फाइल किया है कि उन्होंने ज़रूरत से ज़्यादा लोगों को जो परमिसेबल है उनसे ज़्यादा लोगों को सेक्रेटरी वगैरह बना दिया। इलेक्शन कमीशन का मैन पावर भी कम है और उनके पास काम भी बहुत है, उनको एग्जीक्यूटिव काम भी है, इंस्पेक्शन करना है, तो ये सारी केस और इसको जो जुडिशियल फंक्शन दिया है वो करना मुश्किल है। तो ये जुडिशियल फंक्शन भी ऐसी जो कोई दूसरी कोई इंस्टीट्यूशन बना है जो हाई कोर्ट से हायर हो और सुप्रीम कोर्ट से लोअर हो, इस तरह की कोई इंस्टीट्यूशन बना कि ये सारा काम उनको दो और अच्छे लोग को अपॉइंट करो और ऑल ओवर इंडिया में हर एक स्टेट में इसको अपॉइंट करो।
जी, यानी कि चुनाव आयोग की कुल मिलाकर जो भूमिका है वो बहुत अच्छे तरीके से नहीं निभ पा रही है जैसे कि उम्मीद एक आम जनता करती है। हमारे साथ एम एस गिल साहब जुड़े हुए हैं। एम एस गिल साहब, आपसे यही जानना चाहूंगी कि चुनाव याचिकाओं के जल्द निपटारे के लिए क्या कदम उठाए जाने चाहिए? जैसा कि हमने तमाम उदाहरणों में देखा है कि जब तक शिकायत होती है उसका निपटारा होता है, तब तक जिसके खिलाफ शिकायत होती है उस, उस, इस, उस पर इस फैसले का कोई असर ही नहीं पड़ता।
As far as petitions are concerned, there is a law that a petition has to be settled within 6 months.
hmm hmm Ji
And a special High Court judge is appointed only to deal with election petitions.
Hmm
But the courts, the honorable judiciary being supreme in their uh, decisions and actions, I think these are allowed to linger on.
ji.
And I think the six month uh, time is being flouted.
hmm ji.
I wish it wasn't.
Ji.
Uh, a month or two extra maybe, but it should be done so that if a man has wrongly been declared elected, he has to be removed and a new election held.
ji. बिल्कुल। और वही वही उद्देश्य भी है हमारे इस बहस का कि आखिर किस तरह से ऐसा किया जाए, किस तरह से इसको व्यवहार में लाया जाए। अनूप जी, कैसे किया जाए, फिर कैसे इसको व्यवहारिकता में लाया जाए कि जैसी शिकायत हुई है उसको तुरंत से तुरंत उसका परिणाम आए।
सबसे पहले तो फोरम बदलिए।
हम्म।
अभी गिल साहब ने कहा कि स्पेशल जज इज़ अपॉइंटेड, यानी इनको पता नहीं है कि कैसे जजेस को मार्क होता है।
हम्म। हम्म।
उस इलेक्शन पिटीशन के अलावा उसको बाकी काम भी करना पड़ते हैं। ये नहीं कि वो जज साहब जो इलेक्शन पिटीशन देख रहे हैं तो बाकी काम उन्होंने अपना बंद कर दिया।
जी।
तो अगर आफ्टरनून के, दोपहर के बाद केस लगेगा तो समय कहाँ है बताइए?
हम्म।
इतने गवाह होना है, गवाही आनी है, दूसरी साइड की गवाही आनी है, डॉक्यूमेंट प्रोड्यूस होने हैं, एक प्रथा जो बनी हुई है इलेक्शन पिटीशन फ़ाइल करने की और उसके ऊपर उसका जजमेंट होने की, वो थोड़ी बदल जाएगी।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो इसलिए ये जज को, एक स्पेशल जज को नॉमिनेट कर देना, आप ये एक्सपेक्ट करें कि छह महीने में वो फैसला दे देगा, पॉसिबल ही नहीं है।
जी। जी बिल्कुल।
पहले तो वो इक्विप्ड ही नहीं है जज। इसलिए मेरा तो कहना है कि जब तक आप इसको अलग नहीं करेंगे और एक्ट ही को बनाएँगे ट्राइब्यूनल को, जैसे देखिए आपने आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ मैं, ये शुरू में जब ये सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव ट्राइब्यूनल बनी थी तब कुछ लगा था कि पता नहीं क्यों ये बनाई जा रही है, पर आज हम देखते हैं कि सर्विस मैटर्स का निराकरण तो हो रहा है ना जल्दी, पहले से तो जल्दी हो रहा है कि नहीं हो रहा है, स्पेशली हो रहा है।
हम्म तब तक कुछ नहीं होने वाला। हम्म। हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। और बिल्कुल जी।
इसलिए या हो सकता है कि ट्राइब्यूनल को लिमिटेड पीरियड के लिए अपॉइंट हो during the time of elections.
हम्म। Justice R Mishra, इस पूरे चुनाव आयोग की जो कार्रवाई है, एक आम आदमी के तौर पर देखा जाए तो चुनाव आयोग की कल्पना उसके दिमाग में इस तरह से है कि चुनाव आयोग कुछ इस तरह कार्रवाई करेगा कि राजनीति जो है वो स्वच्छ हो जाएगी, राजनीति में अपराधीकरण रुक जाएगा, जो राजनेता हैं, जो नेता चुने जाते हैं वो बिल्कुल ईमानदारी से चुनाव में हिस्सा लेंगे और ईमानदारी से मत पाकर चुने जाएँगे। क्या आपको लगता है कि वाकई चुनाव आयोग राजनीति का अपराधीकरण को रोकने में कारगर हुआ है? क्योंकि अभी भी हम देखते हैं कि कितने बाहुबली मैदान में हैं।
राष्ट्र जी, अभी आपका बिल्कुल ये बड़ा वाजिब क्वेश्चन है इस समय वर्तमान परिवेश में।
जी।
देखिए, एडमिनिस्ट्रेटिव डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स जो है, लोकतांत्रिक जो सुधारात्मक जो संगठन है, उसकी स्टडी ये बताती है कि पचासों जैसे पचास से ज़्यादा एमपी हैं जिनके दस साल से ऊपर केसेस पेंडिंग पड़े हुए हैं।
जी।
सैकड़ों यानी 500 से ज़्यादा ऐसे विधायक हैं डिफरेंट डिफरेंट स्टेट में जिनके दसों साल से केस पेंडिंग है, सात साल से तो बहुत सात सात साल से जो उनके ट्रायल में लग जाता है। इतने ज़्यादा केसेस पेंडिंग है। तो देखिए, एक तो एक पक्ष ये है कि न्यायपालिका को देखना होगा, उसके लिए हमें गवर्नमेंट को सहयोग देना होगा, केंद्र सरकार और राज्य सरकार को, कि हम ऐसा मुहैया कराएँ कि जो इस तरह के पेंडिंग केसेज हैं, जो अपराधी अपराध से संबंधित हैं, जो इलेक्शन से संबंधित हैं, उनका जल्दी निपटारा हो जाए।
जी।
दूसरे ये देखिए, <clears throat> बहुत बड़ा सर्वोच्च न्यायालय का जो 202 2002 के बाद केस आया, उसके में जो डायरेक्शंस दिए गए उसमें हुआ राइट टू इंफॉर्मेशन ऑफ सूचना का अधिकार।
हम्म।
इस अधिकार के अंतर्गत जो प्रेस्क्राइब प्रोफार्मा किया है, बड़ा भारी देखिए कदम था सुधार की तरफ।
हम्म।
इलेक्शन कमीशन के बहुत बड़ा एक बल मिल गया, उसमें उनको एफिडेविट ली जाती है, बहुत सारा डिस्क्लोजर होता है, उनके इंसिडेंट्स, एजुकेशनल, फाइनेंशियल, उनके जो केस संबंधित हैं।
जी।
लेकिन देखिए हर हर इलेक्टोरल्स और हर व्यक्ति जो है उसको जानने का अधिकार है। प्राकृतिक आपके मौलिक अधिकार दूसरे तरह का मौलिक अधिकार है। आर्टिकल 19(1) ए के अंतर्गत वो जानने का अधिकार है किसी कैंडिडेट के बारे में। देखिए जब व्यापक रूप से प्रचार होगा कौन कैंडिडेट खड़ा है कौन नहीं है, उसका मैनिफेस्टो क्या है, किस कैंडिडेट का इंसिडेंट या उसका पीछे अतीत क्या है, तो लोग डिसाइड करेंगे कि हमको किसको देना है।
जी। हम्म हम्म। जी।
और ये राइट टू इंफॉर्मेशन से ले लीजिए और इसके बाद ये देखिए सब जो लोग मिलजुल के ये देखेंगे कि कौन मसल पावर उपयोग कर रहा है, कौन मनी पावर उपयोग कर रहा है, और ये कोशिश करना है। देखिए हमारे पार्लियामेंट जो जो सचमुच जिनको कानून बनाना है वो इस तरह से कानून बनाएं कि ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्लीमेंटिंग एजेंसी हमारी जो चार्जिंग हमारे जो डिपार्टमेंट्स हैं वो उसका निष्पादन कर सकें, जिससे लोगों को विश्वास हो जाए, कोई कंप्लेंट किया तुरंत एक्शन होगा।
जी। हम्म। जी। लेकिन सवाल यही है कि यदि जो भी डिक्लेरेशन भर रहे हैं नेता वो तो सही भरें।
और
कई बार तो ऐसा भी हो रहा है, हमने तमाम उदाहरण देखे हैं जस्टिस मिश्रा कि उन्होंने जो भरा वो गलत था या कम से कम बहस में पड़ गया, उसके बाद भी कोई कार्रवाई नहीं हुई है। यहाँ पर विकास सिंह को जोड़ना चाहूंगी। विकास सिंह जी, आपको क्या लगता है कि राजनीति में अपराधीकरण को रोकने के लिए आपकी क्या राय है?
देखिए, लॉ कमीशन ने बहुत दिन से ये एक रिकमेंडेशन दे रखा है कि चार्जशीटेड नेता जो नेता है जिन पर सीरियस ऑफेंसेस के चार्जशीट्स हैं, तीन साल से सजा सजा जिसमें ज़्यादा है, उन चार्जशीटेड नेता को भी इलेक्शन कंटेस्ट करने से लिए डिबार किया जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब देखिए, सरप्राइजिंग बात यह है कि आज के दिन में पार्लियामेंट में लॉ कमीशन के रिकमेंडेशन के बेसिस में कोई बिल भी पेंडिंग नहीं है इस तरह का कानून लाने के लिए।
जी।
क्यों क्यों नहीं ये पेंडिंग है? बिकॉज़ जो हमारे कॉम्पोजिशन है, प्रेजेंट कॉम्पोजिशन जो है पार्लियामेंट का, उसमें से 30 टू 40 परसेंट चार्जशीटेड लोग हैं।
हम्म। बिल्कुल वही बात जस्टिस मिश्रा ने कही।
तो ऐसे लोग अपने खिलाफ तो बिल लाएंगे नहीं, इसलिए इसमें एक पिटिशन पेंडिंग है सुप्रीम कोर्ट में जो एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच को रेफर हुआ है, मैंने ही मेंशन किया था इस मैटर को और शायद वो मई में हेयरिंग पे आएगा कि सुप्रीम कोर्ट ये फैसला करे कि ऐसे लोगों को या तो इस तरह का बिल जब पार्लियामेंट में कंसिडर हो तो जितने चार्जशीटेड नेता है वो उस बिल में वोट ना कर सके, या सुप्रीम कोर्ट एक बाय जुडिशियल ऑर्डर प्रिस्क्राइब करे कि हाँ ये लॉ कमीशन के रिकमेंडेशन को एक्सेप्ट किया जाए in the larger interest of the nation, because जब तक कि इस तरह का कोई बहुत एक्सट्रीम स्टेप नहीं लिया जाएगा, ये कभी कानून ना आने वाला है और ना कभी इस तरह का कोई वो आएगा।
जी। बिल्कुल जी, सबसे बड़ी जी। हम्म। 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 जी। hmm. हम्म। बिल्कुल। इस वक्त अनूप जी तमाम जो हमने सुना और ये सबसे बड़ा मसला हो गया है कि राजनीति में अपराधीकरण अभी भी है और ये बड़ी विडंबना है कि हम उन्हीं से न्याय मांग रहे हैं, वही हमारे मुंसिफ हैं जो कातिल हैं। ऐसे में वाकई किस तरह से कारगर कदम उठाया जाए और क्या हर चीज हम कोर्ट पे, पार्लियामेंट पे छोड़ दें?
ये जो प्रपोजल लोग कह रहे हैं कि चार्जेस इसके फ्रेम हो जाएं, ये बहुत डेंजरस बात है।
हम्म। जी।
हमारे यहाँ ऐसे केसेस पेश होते हैं और मजिस्ट्रेट लोग आंख बंद करके चार्जेस फ्रेम कर देते हैं।
हम्म।
जो पुलिस ने चालान पेश किया, अब मिश्रा जी बताएंगे मुझे इस बात को, हकीकत क्या है।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैंने 99 परसेंट, निन्यानवे प्रतिशत केसेस में जो चालान पेश होता है उसी का चार्ज फ्रेम हो जाता है।
हम्म। जी।
और मजिस्ट्रियल लेवल के जो केसेस हैं, मजिस्ट्रेट लेवल के, वो सेशंस लेवल होता है, मजिस्ट्रेट लेवल के जो केसेस क्रिमिनल केसेस होते हैं, ये तो सालों लगते हैं इनको निर्णय होने में।
हम्म। हम्म। जी।
तो किसी के भी खिलाफ आपने कोई शिकायत कर दी और यहाँ हमारे यहाँ जो प्रेजेंट, आप उससे मुंह नहीं मोड़ सकते, जो हकीकत है, जमीनी हकीकत।
बिल्कुल। जी। हम्म, हम्म।
जमीनी हकीकत यह है कि यहाँ जब चाहती है पुलिस तो एकदम एफआईआर रजिस्टर हो जाती है। जो सही केसेस हैं उन पे एफआईआर पुलिस महीनों रजिस्टर नहीं करती, रजिस्टर भी हो गई, चाला इन्वेस्टिगेशन भी हो जाता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो हमारे पॉलिटिकल अपोनेंट्स को अल, अलग करने के लिए भी हमारे उसको कैसे समझेंगे आप, इसीलिए ये जरूरी है।
सही बात है। जी।
और हमारा जो कार्डिनल प्रिंसिपल है कि सौ
हम्म। हम्म।
सजा याफ्ता छूट जाए पर एक एक हाँ निर्दोष को सजा ना हो, तो ये बेसिक फंडामेंटल ये कहाँ जाएगा?
निर्दोष निर्दोष को सजा ना हो। जी। हम्म। बिल्कुल।
अब सजा हुई नहीं है, चार्ज फ्रेम हो गया, आपने उसके खिलाफ क्राइम समझ लिया, राइट होते हैं, जो प्रदर्शन होते हैं पॉलिटिकल पार्टीज के, उनके ऊपर केसेस चल जाते हैं।
हम्म। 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 जी, जी, बिल्कुल।
और इसलिए ये बड़ा डेंजरस है। I don't know हाँ कितना ये सक्सेसफुल होगा।
जी।
और ये तो हम बड़े डेंजरस लाइन में जा रहे हैं कि चार्जेस फ्रेम हो जाए तो उनका इलेक्शन लड़ना बंद करा दीजिए।
जी, बिल्कुल। जी, और इससे कई लोग ऐसे हो जाएंगे कि निर्दोष भी होंगे, वो भी शायद इस दायरे में आ जाएं, बदले की कार्रवाई हो सकती है शायद इससे आगे चल के। जी, और बिल्कुल।
बिल्कुल हो सकती है और होती है।
और अब इन उन नेताओं की भी राय जान लेते हैं जो चुनाव आयोग की कार्रवाई के निशाने पर रहे हैं या रहते हैं।
बहुत असर पड़ता है जब चुनाव आयोग में कोई शिकायत होती है। दिक्कत यह है कि चुनाव आयोग में फर्जी शिकायत भी बहुत होती है। एक प्रत्याशी दूसरे प्रत्याशी पे बिना मतलब की एक ब्लेम लगा के और करते रहते हैं, उसका चुनाव पे बहुत फर्क पड़ता है।
और उसका ज़ाहिर सी बात है कि नुकसान होता है और ख़ास तौर से जिस दिन चुनाव आयोग में शिकायत पोलिंग और डाउन जाता है और लोग अक्सर देखा गया है कि पोलिंग डाउन कराने के लिए इस तरीके की शिकायत कराते हैं।
और इस मुद्दे पर और हम जानते हैं तमाम अन्य अधिवक्ताओं के जो कि supreme court, Delhi high court, Allahabad high court और लखनऊ इलाहाबाद हाई कोर्ट के लखनऊ बेंच, झारखंड हाई कोर्ट से जुड़े हुए हैं, वो तमाम वरिष्ठ वकीलों की राय इस पूरे मसले पर क्या है ये जानते हैं।
इलेक्शन प्रोसेस के बीच में अगर कोई भी इस तरह का के भड़काऊ भाषण दिए जाते हैं जो law of the land permit नहीं करती है या जजमेंट्स परमिट नहीं करते हैं, तो ये पूरा की पूरा सेटअप जो प्रोसीजर है वो इलेक्शन कमीशन के पास पूरे पावर्स होते हैं कि वो उन कंप्लेंट्स को इमीडिएटली डील करें, ज़रूरत हो तो जवाब मांगें और उसका तुरंत निस्तारण करें कि उसका क्या इम्पैक्ट होना चाहिए, क्या उससे कैंडिडेट में किसी तरह का कोई, कई बार हमने देखा है कि इलेक्शन कमीशन रेप्रिमांड कर देता है, रोक देता है कि आगे मत कीजिए, कई बार ये भी हो सकता है कि वो कैंसिल कर दें कि आगे और भी ज़्यादा स्ट्रिक्ट एक्शन लें। ये सब इन एडिशन होते हैं जो यूजुअल लॉ पीनल कोड में और यूजुअल जो कानून है उसमें प्रिस्क्राइब्ड होते हैं। देखिए,
कई बारी इलेक्शन में गड़बड़ियाँ होती है तो जो उसमें हारता है वो इलेक्शन पिटीशन डालता है एक्ट के कानून के अलावा, और उसमें क्या है सबसे ज़्यादा जब वो डिसाइड नहीं हो पाती टाइम पे, पाँच साल पाँच साल निकलने के बाद अगला इलेक्शन हो जाता है तब डिसाइड हो पाती है, तो उस इलेक्शन पिटीशन का पर्पज़ नहीं रहता कोई फाइल करने का।
पीपुल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट में वैसे तो बहुत सारे प्रावधान किए गए हैं, लेकिन और लोकतंत्र को पुख्ता करने के लिए इसमें बहुत से संशोधन की ज़रूरत है और ये संसद का काम है। संसद इस पर अपना जो है इस पे कुछ कठोर करे, इस पे नियम बनाए जिससे कि लोकतंत्र और लोकतंत्र और मजबूत हो और अच्छे चुने हुए प्रतिनिधि, अच्छे लोग आएँ संसद में और काम कर सकें।
नियम यह है कि जो इलेक्टोरल ऑफेंसेस होते हैं उसमें अगर किसी का बयान कवर्ड होता है तो उस अगर बयान देने वाला इलेक्शन जीत जाता है या उसके पक्ष में बयान दिया जाता है और उसका सपोर्ट वो लेता है और इलेक्शन जीत जाता है तो इलेक्शन पिटीशन फाइल करने पर वो इलेक्शन सेटिस्फाइड हो सकता है, क्योंकि वो करप्ट प्रैक्टिसेस में आ जाता है।
कि इलेक्शन कमीशन को पूरा पावर है और वह एक्शन ले सकती है और यह एक्शन तुरंत लेना चाहिए, क्योंकि एक लंबी प्रक्रिया नहीं हो, एक उनके पास लीगल पावर भी है, एक कॉन्स्टिट्यूशन का पावर उनके पास है।
कि इस तरह के जो भड़काऊ बयान देते हैं इस पर उनको तत्काल एक्शन लेते हुए उस पर कार्रवाई करनी चाहिए।
आज की तारीख में ये जो चुनाव आयोग है, इलेक्शन कमीशन, तो सिर्फ जब इलेक्शंस आती है तब जिंदा हो जाता है, बाकी पाँच साल वो तो सोया पड़ा रहता है। इस तरह की स्थिति है। ये पाँच साल में जो होता है उसके बारे में कुछ भी नहीं होता। तो ये एक मूल स्वरूप है, जो उसकी जड़ है तो वहाँ से है।
आयोग के पास पावर है, लेकिन आयोग में हम समझते हैं कि कुछ शिथिलता आ जाती है और कभी कभी हमको लगता है कि संसाधनों की कमी भी है कुछ, उस कारण से भी तत्काल जो है। और मेन बात ये है कि हालांकि ये माना जाता है कि चुनाव आयोग को प्रभाव नहीं पड़ता है राजनीतिज्ञों से, लेकिन राजनीतिज्ञ जो इतने जो पावरफुल होते हैं वो चाहते हैं कि किसी प्रकार बात दब जाए।
पीपुल्स रिप्रेजेंटेशन एक्ट में वैसे तो बहुत सारे प्रावधान किए गए हैं, लेकिन और लोकतंत्र को पुख्ता करने के लिए इसमें बहुत से संशोधन की जरूरत है और ये संसद का काम है।
और अब जबकि India Legal के हम इस पूरी बहस के अंत में पहुंच चुके हैं, एक फाइनल कमेंट ज़रूर लेना चाहूँगी हम अपने तमाम पैनल से और तमाम वरिष्ठ विशेषज्ञों से। अनूप जी, चूंकि मैं एक मीडिया से हूं तो मेरा एक सवाल पूरे इस घंटे में लगातार मेरे मन में चलता रहा कि चुनाव आयोग ने ओपिनियन पोल पर, एग्जिट पोल्स पर रोक लगा दी 126 ए के तहत, लेकिन आ, क्या वाकई आपको लगता है कि एग्जिट पोल और ओपिनियन पोल पर रोक लगा देने भर से राजनीति में विशुद्धिकरण हो गया या उसके आगे बहुत कुछ करना था, उस पर ज्यादा ध्यान देने की जरूरत थी?
नहीं, मैं ये मानता हूँ कि ये किसी हिसाब का रेस्ट्रिक्शन है, पाबंदी है मीडिया पर, पर हमारे आप देखिए तो सही जो हमारे वोटर्स हैं,
जी। हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ जो ये भेड़ की मेंटालिटी है कि सब चलो वहाँ जाओ, तो ये आप इसको उस ओपिनियन पोल भी कैसे बनते हैं?
हम्म हम्म। हम्म।
कई बार तो आपने देखा कि ओपिनियन पोल बनाए जाते हैं, ये भी एक आया था, आपको याद होगा, बीच में आया था कि साहब ओपिनियन पोल, और फिर कई बार ओपिनियन पोल्स इतने फर्क आता है उनमें कि रिजल्ट कुछ है आ कुछ रहा है।
हम्म। बिल्कुल जी, बिल्कुल पूरा स्टिंग दिखाया गया है किस तरह से बनाया जाता है। हम्म। हम्म। जी।
दिल्ली के ओपिनियन पोल में जो आया था ओपिनियन पोल, सारे लोगों ने कहा अरे बीजेपी को इतनी, कांग्रेस को इतनी, एक मालूम पड़ा कि सफाया हो गया कांग्रेस का, आपको 67 सीट मिल गई।
हम्म। जी जी बिल्कुल, बिहार का उदाहरण है हमारे पास।
बिहार का भी उदाहरण है।
जी। हम्म।
इसलिए अगर अनर्गल हमारे पास कोई रेस्ट्रिक्टेड नहीं है। देखिए आप, आप अमेरिका का गैलप पोल का एग्जाम्पल, प्रेसिडेंशियल इलेक्शन, उन्हें एक एक पॉइंट रहता है। क्यों?
जी।
कि लोग बटे हुए हैं दो जनों, दो पार्टीज में, एंड उनके जो हैं वो सिर्फ फ्लोटिंग वोट का जानकारी रखते हैं।
हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ जैसे इतनी पार्टियां हैं और जैसे आठ, आठ करोड़ की पता नहीं कि यूपी की पॉपुलेशन करीब आठ करोड़ है, ज्यादा है, चौबीस करोड़ है।
हम्म। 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 पच्चीस पच्चीस चौबीस करोड़ है जी।
अब चौबीस करोड़ के पॉपुलेशन में आपने पांच हजार, दस हजार, पंद्रह, बीस हजार, पच्चीस हजार सैंपल लेके आप कैसे सर कर।
हम्म। सैंपल लेके और आप कैसे कर सकते हैं? जी बिल्कुल।
हाँ देखिए जो उनका है वो तो लॉटरी टिकट के समान है कि भाई हमने
हम्म। बिल्कुल।
समझा इतनी सीट जीतेगी, जीत गई तो देखो हमने ठीक कहा था ना, और नहीं जीती तो कौन आपको पूछता है।
हम्म। हम्म हम्म। जी।
तो ये ये सब बातों को देखते हुए ये
हाँ लेकिन चुनाव आयोग की यदि हम बात करें तो वाकई मूल, क्या आपको लगता है कि चुनाव आयोग मूल जो समस्या है उस पर काम नहीं करके उसके परिधि पे ज्यादा काम कर रहा है, उस पर काम करने की जरूरत है?
नहीं, उसके लिए प्रावधान भी तो नहीं है ना आपके पास।
जी, तो क्या सुधार आप आप कहेंगे?
जो प्रावधान इसका है, ओपिनियन पोल का प्रावधान एक्ट में है, तो जब तक के तो वो ठीक है, पर जो बहुत बहुत कार्रवाई इलेक्शन कमीशन को मांग भी रहती है वो कि हमें अधिक पावर दीजिए, कई बार मांगा गया इलेक्शन कमीशन ने गवर्नमेंट को कई बार लिखा है कि भाई पार्टीज पे एक्शन लेने का हमको पावर दीजिए।
जी। हम्म। जी। तो फाइनल कमेंट आपका क्या होगा? तो आपका फाइनल जो कमेंट है वो क्या है कि इलेक्शन कमीशन को ज्यादा से ज्यादा पावरफुल बनाया जाए?
और मिल देखिए पावरफुल और पावर अलग चीजें हैं।
जी। बिल्कुल।
पहले अधिकार हैं और अधिकार दीजिए, अब उस उन अधिकारों का किस तरह से उसका इस्तेमाल होता है ये बात दूसरी है।
हम्म। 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 जी।
पर आज स्टैट्यूटरी पावर देना बहुत ज़रूरी है। इस एक्ट को सरकार अमेंड कर रही है, करती जा रही है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है।
बिल्कुल। जी। हम्म।
और ये भी आप नहीं कह सकते कि ये बिल्कुल ही काम नहीं कर रही है, निरर्थक है इलेक्शन कमीशन।
जी। जी।
स्ट्रिक्ट हैं, पहले के मुकाबले में हैं, पर और भी होने की आवश्यकता है, उनको पावर मिलना चाहिए, उनको स्टैट्यूटरी यानी स्टैट्यूट में हमारे जो एक्ट है उसमें विधान में ये प्रावधान होना चाहिए जिसके खिलाफ एक्शन लिया जा सके।
हम्म। जरूरत है। जी। जी। ज्यादा से ज्यादा। जी। जी। जी।
क्रिमिनल ऑफेंसेस जो हैं connected with the election law, इनको और ज़्यादा सीवियर बनना चाहिए, इनके ऊपर सजा होनी चाहिए।
हाँ। जी। बिल्कुल।
आइडियली है ये सब, तो अब कहाँ तक व्यवहारिकता में लाना चाहिए।
बिल्कुल, लेकिन उसको व्यवहारिकता में लाने की जरूरत है। जी। जस्टिस मिश्रा, आपका एक फाइनल कमेंट क्या होगा कि किस तरह से चुनाव आयोग को और ज्यादा से ज्यादा कारगर बनाया जाए, इतनी बड़ी संस्था, इतनी विश्वसनीय संस्था?
राष्ट्र जी, लोकतंत्र के संरक्षण के लिए, संवर्धन के लिए बहुत आवश्यक है कि इलेक्शन कमीशन को और ज़्यादा विस्तृत इनको पावर दिया जाए और उनके उसको कार्यान्वयन के लिए इनको और वेल इक्विप किया जाए, इसको हेल्प किया जाए।
जी। जी।
और देखिए, इलेक्शन से संबंधित और लोकतंत्र की बुनियाद को मजबूत करने के लिए एक जागरूकता अभियान बड़े व्यापक स्तर पर होना है।
हम्म।
लीगल अवेयरनेस होता है, लोगों को बताया जाए कि आपके ये कानूनी अधिकार हैं, यह आपका एक मौलिक अधिकार है जिससे कि आप वोट देके लोगों को जनप्रतिनिधि चुनेंगे।
बिल्कुल। जी। हम्म। हम्म।
और एक बात, अगर आप लोगों को, नागरिकों को आप जागरूक कर देंगे तो स्वयं ही देखे जो अच्छे से लोग।
परिवर्तन हो जाएगा।
दूसरा, में एक बृहद संवाद होना चाहिए कि आप संवाद में कैसे सुधार किया जाए, लोकतंत्र को कैसे मजबूत किया जाए, इसके लिए बहुत आवश्यक है।
जी बिल्कुल। हम्म। हम्म। हम्म।
और इसके बाद लीगल अवेयरनेस करिए।
बिल्कुल।
और दूसरे ये होना चाहिए कि जिससे कि लोग स्वयं ही अस्वीकार कर दें जो क्रिमिनलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स हो रहा है, जो मसल पावर के लोग हैं, मनी पावर के लोग हैं, लोगों को इस तरह से इस व्यवस्था में जिस तरह जी जी।
जी। जी। हम्म। जी। जैसे नोटा का अधिकार मिला और उस तरह की चीजों को और भी बढ़ाया जाना चाहिए। जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे तमाम विशेषज्ञों का इंडिया लीगल में हिस्सा लेने के लिए। और आज इंडिया लीगल की बहस में हमने ये जाना कि चुनाव आयोग को और ज़्यादा से ज़्यादा कारगर कैसे बनाया जाए और ये भी जानने की कोशिश की क्या चुनाव आयोग अपना प्रभाव खोता जा रहा है। तो कुल मिलाकर हम शायद यही परिणाम कहा जा सकता है जो हमें मिला है अपने विशेषज्ञों की राय के हिसाब से कि चुनाव आयोग को ज़्यादा से ज़्यादा अधिकार देकर और उसे ज़्यादा से ज़्यादा तकनीक और व्यवहारिक सुविधा देकर उसे और प्रभावी और कारगर बनाया जा सकता। आज के India Legal में बस इतना ही। चलते चलते देश की अदालतों में इस हफ्ते में कौन से बड़े फैसले आए, कौन से बड़े मामले आए, इस पर एक नजर डाल लेते हैं।
नेताओं और नौकरशाहों के खिलाफ चल रहे आपराधिक मामलों की सुनवाई के लिए फास्ट ट्रैक कोर्ट बनाने और सजा याफ्ता व्यक्ति के लिए आजीवन चुनाव न लड़ने, पार्टी न बनाने देने से संबंधित जनहित याचिका की सुनवाई करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र और चुनाव आयोग से दो हफ़्ते में जवाब मांगा है। सुप्रीम कोर्ट ने चुनाव सुधार से संबंधित जनहित याचिका पर यह आदेश दिया। दिल्ली हाईकोर्ट ने वित्त मंत्री अरुण जेटली के बैंक खातों टैक्स रिटर्न से जुड़ी जानकारी उपलब्ध कराने के लिए मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की याचिका खारिज कर दी। हाईकोर्ट ने कहा कि जेटली के परिवार के सदस्यों के बैंक खातों के लेन देन की जानकारी मांगने वाली केजरीवाल की याचिका बेवजह की पूछताछ है और इसमें कोई दम नहीं है। राजस्थान में भूमिगत जल की स्थिति पर अफसरों के रवैये से नाराज़ एनजीटी ने राज्य सरकार पर पाँच लाख रुपए का जुर्माना लगाया और इसकी भरपाई संबंधित अफसरों के वेतन से करने को कहा। एनजीटी ने एक अधिकारी पर अलग से पचास हज़ार रुपए का जुर्माना लगाया। न्यायाधिकरण उद्योगों पर भी एक लाख और याचिकाकर्ता पर भी एक लाख का जुर्माना लगाया। इस मामले की अगली सुनवाई अब पंद्रह मार्च को होगी। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल ने उत्तराखंड में गंगा के किनारे बीच राफ्टिंग कैंप साइट को इजाज़त दे दी, लेकिन नदी से 100 मीटर की दूरी की शर्त जारी रखी है। उत्तराखंड सरकार और wild life institute of India ने शिवपुरी और ऋषिकेश के बीच 33 साइट के लिए इजाज़त मांगी थी, जिसमें से 25 को ट्रिब्यूनल की इजाज़त मिल गई। पंजाब की जेलों में बंद विदेशी कैदियों के मामले में पंजाब और हरियाणा हाईकोर्ट ने पंजाब सरकार से जानकारी मांगी है। कोर्ट ने पूछा कि पंजाब की जेलों में कितने कैदी बंद हैं और इनके खिलाफ कौन कौन से मामले दर्ज है। इन मामलों की स्थिति क्या है? वहीं जिन कैदियों की सजा पूरी हो चुकी है, उनकी रिहाई के लिए क्या कदम उठाए गए हैं? प्रधान न्यायाधीश जस्टिस जे एस खेहर ने हलफनामे या जवाबी हलफनामे समय पर न दाखिल करने और फिर वक्त मांगने की वकीलों की आदत पर नाराज़गी जताई और चेतावनी भी दी है कि अगर वकील वक्त पर हलफनामा या जवाबी हलफनामे दाखिल नहीं करेंगे तो उन पर एक लाख रुपए का जुर्माना लगाया जाएगा। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने मथुरा के जवाहर बाग कांड की सीबीआई जाँच का आदेश दिया है। 2 जून 2016 को अवैध कब्जाधारियों और पुलिस के बीच संघर्ष में दो पुलिस अधिकारी और 22 उपद्रवी मारे गए थे। केंद्र सरकार ने कहा था कि अगर राज्य सरकार सीबीआई जाँच के लिए कहती है तो केंद्र सरकार इसे मंजूरी दे देगी। एनआरएचएम घोटाले में पूर्व मंत्री बाबू सिंह कुशवाहा को सुप्रीम कोर्ट से राहत नहीं मिली। सुप्रीम कोर्ट ने गैर जमानती वारंट पर रोक लगाने से इनकार कर दिया। गाजियाबाद की अदालत ने कुशवाहा के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी किया था। कुशवाहा ने इसी वारंट को सुप्रीम कोर्ट में चुनौती दी थी।
भारतीय डांस बार गर्ल्स एसोसिएशन की याचिका पर सुप्रीम कोर्ट ने महाराष्ट्र सरकार को नोटिस जारी कर चार हफ़्ते में जवाब मांगा है। बार बालाओं की मांग है कि उन्हें टिप लेने से न रोका जाए। याचिका में डांस बार पर लगाई गई कई अन्य शर्तों का भी विरोध किया गया। मामले की सुनवाई अब 20 अप्रैल को होगी। नई दिल्ली की मानसिंह रोड पर स्थित ताज होटल की लीज से जुड़े मामले में नई दिल्ली नगर पालिका परिषद यानी एनडीएमसी ने सुप्रीम कोर्ट में कहा कि वो टाटा ग्रुप का लाइसेंस आगे नहीं बढ़ा सकती और होटल की नीलामी करने का फैसला लिया है। इस पर कोर्ट ने टाटा ग्रुप की इंडियन होटल कंपनी लिमिटेड से कहा कि अगर उन्हें कोई आपत्ति है तो वो एक हफ़्ते में जवाब दाखिल करे। मामले की सुनवाई 22 मार्च को होगी।